तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है जिसे हम कहते हैं upwork. तो upwork एक फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पे क्लाइंट आता है और जहाँ पे आप जाते हो और जाके कहते हो कि यार मैंने काम करना है, मुझे काम चाहिए। क्लाइंट कहता है ठीक है आ जाओ, मैं आपको काम दे देता हूँ। क्लाइंट आपको काम भेजता है, आपको एक जॉब पोस्ट करता है, उस जॉब के ऊपर आप अप्लाई करते हो। अप्लाई करने के बाद एट the end वो आपको हायर कर लेता है। ठीक है, क्लाइंट आएगा, कैसे आएगा, कैसे आएगा? क्लाइंट इस तरह आएगा जिस तरह नॉर्मली जॉब पोस्ट होती है ना, आप लोग अखबारों में देखते हो कि यार जॉब पोस्ट हो रही है, जॉब पोस्ट हो रही है, जॉब पोस्ट हो रही है। इसी तरह क्लाइंट upwork के प्लेटफॉर्म के ऊपर जॉब डालता है और आप उस जॉब के ऊपर अप्लाई करते हो। आप अप्लाई करते हो और अगर आप ठीक कैंडिडेट होते हो तो वो आपको सिलेक्ट कर लेता है। इसी तरह आपके अलावा और भी फ्रीलांसर्स होते हैं, अच्छे खासे फ्रीलांसर्स होते हैं जो कि उस जॉब पे भी अप्लाई कर रहे होते हैं, तो आप भी करते हो उस जॉब पे अप्लाई और एट the end client को जो सही लगता है वो उस बंदे को हायर करता है। ठीक है, तो आपने upwork के ऊपर अपनी प्रोफाइल बनानी है, उस प्रोफाइल को ऑप्टिमाइज़ करना है, एक अच्छे तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करना है, जिससे ये होगा कि आपको वो बंदा हायर कर लेगा। ठीक है, अब वो कैसे हायर करेगा, क्या करेगा? देखो, अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर हो, ठीक है, आप ग्राफिक डिज़ाइनर हो और उसको ग्राफिक डिज़ाइन का कोई काम करवाना है, उसे कोई अपनी तस्वीर अच्छी बनवानी है या फिर उसको कोई और काम करवाना है, तो वो आपको तब ही हायर करेगा जब आप एक अच्छा प्रपोजल उस जॉब के ऊपर लिखोगे। ठीक है, आप उस जॉब के ऊपर एक बहुत प्यारा सा अच्छा सा प्रपोजल लिखोगे तो एट the end वो क्लाइंट होगा खुश और वो कहेगा यार क्या बात है, क्या प्रपोजल लिखा है लड़के ने, इसी को हायर करते हैं। ठीक है, उस जॉब के बाद अप्लाई करोगे, आप टेक्स्ट में कुछ लिखोगे, साथ में कुछ केस स्टडीज अटैच करोगे, सोशल प्रूफ अटैच करोगे, तो वो कहेगा यार क्या बात है, क्या बंदा है, इसी को हायर करते हैं, इसी से काम कराते हैं। ये तो तब होगा ना जब आपकी एक अच्छी प्रोफाइल, एक अच्छी रेपुटेशन बिल्ड होगी upwork के ऊपर, तभी वो बंदा आपको हायर करेगा, नहीं तो वो बंदा आपको हायर नहीं करेगा। तो ये upwork होता है, इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है एज़ कंपेयर टू फाइवर? ज़्यादातर लोग upwork पे इसीलिए जाते हैं, फाइवर पे क्यों नहीं जाते? क्योंकि फाइवर के ऊपर जो क्लाइंट्स होते हैं वो बहुत सस्ते होते हैं। वो कहते हैं कि हमसे हज़ार रुपया ले लो और हमारे ना एक वेबसाइट बना दो, हमसे इतने पैसे ले लो, हमें इतना बड़ा काम कर दो। वो इतने छोटे काम के पैसे, इतनी छोटी चीज़ करवाते हैं और वो पैसे बहुत कम देते हैं, काम ज़्यादा करवा लेते हैं, पैसे कम देते हैं। तो इसीलिए लोग upwork प्रेफर करते हैं, क्योंकि अगर एक एक्सपीरियंस बंदा है, एक्सपीरियंस बंदा है, वो फाइवर पे काम कर रहा है और उसके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, चार साल पाँच साल का फ्रीलांसिंग एक्सपीरियंस है, उसको फिर वही कहेंगे यार दस डॉलर ले लो काम कर दो। और एज़ कंपेयर के अगर हम upwork पे जाएंगे तो हमें पाँच हज़ार डॉलर मिलेंगे, तीन हज़ार डॉलर मिलेंगे, दस हज़ार डॉलर मिलेंगे। तो upwork एक बहुत बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है उन फ्रीलांसर्स के लिए जो कि पुराने हैं, जो जो कि एक्सपीरियंस फ्रीलांसर्स हैं। तो upwork उनके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है कि क्लाइंट्स उधर से आराम से जनरेट हो सकती हैं उन उन लोगों के लिए जो कि अच्छे खासे एक्सपीरियंस है अपनी फील्ड के अंदर। आपको एक्सेल आता है, ऑफिस आता है, जो भी आपका एक्सपीरियंस है, जिस चीज़ में भी आप एक्सपर्ट हो, आप उसको यूज़ कर सकते हो और वो चीज़ आपको क्लाइंट ग्रैब करने में हेल्प कर सकती है। और upwork का मैंने आपको इंट्रोडक्शन दे दिया कि upwork क्या है और आप उधर से कैसे क्लाइंट जनरेट कर सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यार कि upwork की प्रोफाइल कैसे बनानी है, क्योंकि एट the end Upwork हर बंदे को अप्रूव नहीं करता। मतलब कि यार मैं जाता हूँ upwork के ऊपर, मैं कहता हूँ upwork भाई मुझे अप्रूव कर दो, मैं upwork पे काम करना चाहता हूँ, तो वो अप्रूव नहीं करेगा आपको। क्यों नहीं करेगा भाई, क्यों नहीं करेगा, क्या बात हुई? अप्रूव इसलिए नहीं करता क्योंकि upwork के ऊपर जितने लोग जॉब देने वाले हैं और जितने लोग जॉब लेने वाले हैं, मतलब जो हायरिंग कर रहे हैं और जो अप्लाई कर रहे हैं वो बराबर होनी चाहिए। upwork कहता है कि भाई जो लोग जॉब पे अप्लाई कर रहे हैं, जो फ्रीलांसर्स हैं, वो उसके बराबर हों जित उसके जो जो लोग जॉब पोस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो number of number of job should be equal to number of freelancers. अगर ये नंबर इक्वल नहीं होता तो एट the end ये मसला आता है कि ज़्यादा फ्रीलांसर्स जो एक ही जॉब पे अप्लाई कर रहे होते हैं और एट the end Upwork कहता है कि यार ये ज़्यादती है, तो इसीलिए वो सारे लोगों की upwork profile अप्रूव नहीं करता और सारे लोगों को अलाउ नहीं करता upwork पे काम करने से। तो इसकी भी एक ट्रिक है जिसके थ्रू हम वो ट्रिक अप्लाई करेंगे और एट the end हमारी upwork की प्रोफाइल अप्रूव हो जाएगी, ठीक है। तो वो ट्रिक हम अप्लाई करेंगे क्योंकि आपने प्रोफाइल के अंदर यही बनाना है, यही बताना है कि आप क्या हो, आप क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, और एट the end आप upwork के ऊपर जहाँ पे भी आप काम कर रहे हो, तो क्योंकि एट the end अगर आप अपनी फील्ड से रिलेटेड प्रोफाइल बनाओगे, लेट्स से डेटा एंट्री से रिलेटेड आपने प्रोफाइल बनाई तो वो डिसअप्रूव हो जाएगी, वो अलाउ नहीं करेगा। आपने ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड बनाई, वो अलाउ नहीं करेगा। एक स्पेसिफिक कैटेगरी हम चूज़ करते हैं, एक स्पेसिफिक स्किल चूज़ करते हैं जिसकी बेस के ऊपर वो upwork की प्रोफाइल अप्रूव कर देता है। अनलेस एंड अनटिल अगर आप वो नहीं यूज़ कर चूज़ करोगे तो वो आपकी प्रोफाइल डिसअप्रूव कर देगा, वो अलाउ नहीं करेगा upwork. तो वो क्या कैटेगरी है, वो क्या चीज़ है, वो हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ताकि आपकी प्रोफाइल अप्रूव हो जाए। जब आपकी प्रोफाइल अप्रूव हो जाएगी आफ्टर, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम प्रोफाइल प्यारी से बनाएंगे, उसमें पोर्टफोलियो डालेंगे। पोर्टफोलियो क्या होता है मैं एक्सप्लेन करूंगा, सब कुछ सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट वीडियोस में। आज की वीडियो में बस इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे।